नमस्कार सभी को, आप सभी का स्वागत है Ours Education यूट्यूब चैनल पे। तो देखिए आज की क्लास में हम क्या करेंगे, आपका HSSC का जो आप आज एग्जाम कंडक्ट करवाया गया है सोलह को, सोलह जुलाई को, और इसमें क्या है आपका पंद्रह स्लैश दो हज़ार उन्नीस का एग्जाम हुआ है, तो वो पेपर जो आपके सामने लेके आया हूँ और यहाँ पे डिस्कस करेंगे किस किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे आपके कंप्यूटर के, आपके हरियाणा जीके के, आपके इंडिया जीके के, मैथ, इंग्लिश, सारी चीज़ें इसमें डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले आपके सामने क्वेश्चन है कि जो कंप्यूटर का क्वेश्चन रहेगा, कुछ मेल सर्वर जो है डैश का उपयोग करते हैं और पीओपी सर्वर कहलाते हैं। तो पीओपी यानी कि आपका पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल जो है ऑप्शन फर्स्ट आपका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। इनेमल के एक अधिनिर्माण द्वारा उत्पादित शीर्ष के कुछ भाग छोटा उभार जो है उसको क्या बोला, ट्यूबरकल जो है उसको बोला जाता है। पीडीएफ जो है आपको इसके टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए नेक्स्ट आपके सामने है कि हुडा हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण जो है इसके द्वारा स्थापित शहरी संपदा के प्रशासन की देखरेख किसके द्वारा की जाती है, तो ये संपदा अधिकारी के द्वारा की जाती है, यानी आपका स्टेट ऑफिसर जो है इसका बी ऑप्शन राइट आंसर रहेगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट, इंसुलिन दिए जाने के तरीकों की पहचान कीजिए, तो इसका आपका जो है राइट आंसर I think उपरोक्त सभी रहेगा। बाकी ये क्वेश्चन जो है हमारे लेवल का नहीं है, बाकी बायो का क्वेश्चन है, पूछा भी जा सकता है। कुणा किला या बनावली का टीला हरियाणा के निम्न में से किस जिले में पाए जाते हैं, तो कुणा यानी कुणाल और बनावली ये कहाँ पे पड़े होते हैं, तो ये फतेहाबाद में पड़ते हैं। ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट आंसर रहेगा। इसके अलावा नेक्स्ट देखिए आपका जो साइंस का एक क्वेश्चन है, घोल डैश द्वारा जो है इसका जो कलर है वो इंडिकेटर इंडिकेट करता है, वो कौन सा आपका पीएच स्केल हो जाएगा। और इसके अलावा जो है आपको यहाँ पे कुछ देखना नहीं है। नेक्स्ट पेज देखिए, दूसरे पेज में आपके सामने क्या है, जो आपका जीके का क्वेश्चन दिया गया, निम्न में से किस क्रिकेटर को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 दिया गया है, तो किसे दिया गया था, तो 2020 में दिया गया था रोहित शर्मा को, विनेश फोगाट को और मनिका बत्रा को। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन कौन सा फर्स्ट जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से हरियाणा भारत का सबसे बड़ा राज्य है, यानी कौन से स्थान पे आता है हरियाणा, तो वो रहेगा कौन से पे, बीसवें स्थान पे, ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट आंसर रहेगा। इसके अलावा जो है आपका आगे जो यहाँ पे क्वेश्चन हम करेंगे वो आगे देखते हैं। यहाँ पे जो है कुछ एक जो है आपके मैथ की क्वेश्चन है, तो वो अभी जो है इस स्लाइड में नहीं हो पाएंगे, तो वो अलग क्लास में कवर करेंगे। यहाँ पे जो है सीधे आपके टिक मार्क वाले क्वेश्चन जो है वो कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि यह नृत्य हरियाणा के लड़के के जन्म के छठे दिन किया जाता है, तो वो कौन सा है, तो वो छठी नृत्य रहेगा, ऑप्शन आपका सी यहाँ पे राइट आंसर है। पंद्रहवां देखिए, राजा अजीत सिंह के विद्रोह के कारण हरियाणा में निम्न में से किस रियासत का विलय हुआ, तो राजा अजीत सिंह जो है उन्होंने कहाँ से विद्रोह किया था, तो उन्होंने किया था कहाँ से, लाडवा से, ऑप्शन सेकंड आपका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। तंबाकू प्रयोगकर्ता कुपोषित होते हैं, वो क्या होता है, यानी इससे भूख का घट जाता है, तो ये अपने लेवल का क्वेश्चन नहीं है। इसके अलावा जो है आगे आपका क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, पूर्वी क्षेत्र का कृषि जलवायु क्षेत्रीय अनुसंधान हरियाणा के किस जिले में है, तो देखिए आपका एक क्वेश्चन पूछा गया था आपके I think clerk के एग्जाम में क्वेश्चन आया था, जिसमें क्या है पश्चिमी क्षेत्र का कृषि जलवायु जो आपका अनुसंधान केंद्र पूछा गया था।
तो उसका जो राइट आंसर था वो क्या था, हिसार था। और यहाँ पे पूर्वी क्षेत्र का पूछा गया तो क्या रहेगा, करनाल, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है। तो इस तरह से ही बोलता हूँ कि आप जो है प्रीवियस ईयर पेपर जो है उनका, उनकी तैयारी अच्छे से करें और ये ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ वही क्वेश्चन करें, उसके अलावा उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो आप कवर कर सकते हैं। या जो है आप हमारे साथ जुड़कर हमारी क्लासेज कंटिन्यू चल रही है जिसमें हम प्रीवियस ईयर पेपर जो है और उससे जुड़े हुए जितने भी क्वेश्चन है वो सारे डिस्कस करें, तो आप उनको ज्वाइन कर सकते हैं। तो और इसके अलावा जो आपके रीजनिंग के क्वेश्चन है तो ये हम यहाँ पे नहीं कर सकते। तो नेक्स्ट देखिए, किस नदी का उद्गम स्थल जो है चंपासर ग्लेशियर है। तो आपके सामने जो तेईसवां क्वेश्चन रहेगा तो चंपासर ग्लेशियर से उद्गम स्थल किसका है, तो वो यमुना का रहेगा, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। हरियाणा का कौन सा जिला जो है अपनी सीमा दूसरे राज्य के साथ साझा नहीं करता, तो यहाँ पे कौन सा फतेह ओ सॉरी चरखी दादरी जो है ऑप्शन फर्स्ट आपका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। कौन सा, चरखी दादरी जो है इसका राइट आंसर रहेगा। हरियाणा के पंचकूला जिले के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, तो कौन सा कथन सत्य नहीं है, हरियाणा का सत्रहवां जिला जो है आपका बना था पंचकूला। तो आप देख लेते हैं कौन सा आपका चरखी दादरी बना था, उसके पहले आपका कौन सा पलवल, उससे पहले मेवात, फिर उससे पहले आपका कौन सा जो झज्जर और फतेहाबाद बने थे, तो उससे पहले आपका पंचकूला बना था। तो सत्रह के बाद अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, यानी सत्रहवां जिला जो था वो था पिंजौर जो है पंचकूला का हिस्सा था। और यहाँ पर क्या है, कोई भूकंप नहीं आया, तो यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, इसका राइट आंसर क्या आएगा और ये जो है आप कमेंट करके बता देना अगर आपको पता है तो। मैं जो है गलत आंसर नहीं बताऊँगा, बेसिक नहीं आता हूँ। नेक्स्ट देखिए, इसके बाद में जो आपका क्वेश्चन यहाँ पे बनता है इस स्लाइड में इतना ही है। नेक्स्ट देखिए, तीसवां क्वेश्चन जो आपके सामने रहेगा कि आपका हरियाणा में घग्गर नदी के द्वारा बनाए गए बाढ़ के मैदान को नेली कहते हैं। तो बाढ़ के मैदान को क्या कहते हैं, नेली कहते हैं घग्गर के द्वारा। और मारकंडा नदी के द्वारा बनाए गए बाढ़ के मैदान को घर कहते हैं। मारकंडा नदी जो बनाती है उसको क्या कहते हैं, तो बेट कहते हैं मारकंडा नदी के बनाए गए मैदान को। तो यहाँ पे जो है आपका कौन सा रहेगा कि आपका कथन ए सही है लेकिन बी गलत है, क्योंकि मारकंडा नदी जो बाढ़ के मैदान बनाती है उनको बेट जो है वो बोला जाता है। नेक्स्ट देखिए, इसके अलावा जो आपका इकतीसवां क्वेश्चन जो है वो क्या है आपका कल्लई बांध जो भारत का सबसे पुराना बांध है, यानी आपका बांध से जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपके आने वाले एग्जाम्स में भी पूछा जा सकता है। कल या परसों तक जो है आपको हरियाणा के इंपॉर्टेंट बांध और नदियों की जो है वो क्लास मिल जाएगी, तो वो आप देख सकते हैं। इसके अलावा जो है और आपका यहाँ पे ये सारा जो है आपके उस एग्ज़ाम से रिलेटेड है जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया था। आगे जो हमारा बनेगा क्वेश्चन आप देख सकते हैं यहाँ पे, बाकी जो है आप इसको पोज करके देख सकते हैं जो है कौन कौन सी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, और इसकी जो पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर मिल जाएगी, आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और पेपर को सोल्व कर सकते हैं। देखिए कंप्यूटर का जो क्वेश्चन आया था, शब्द कंप्यूटर में कंप्यूट का मतलब क्या है, तो कंप्यूट का मतलब क्या रहेगा, गणना करना, कैलकुलेट करना, काउंटिंग करना। तो आपका ऑप्शन डी जो है यहाँ पे वो राइट आंसर हो जाएगा। 44 के बाद जो है आपका क्वेश्चन कौन सा रहेगा, जो आपका फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव में जो है क्या है कि आपका भारत इजराइल भारत इजराइल बागवानी परियोजना हरियाणा में कहाँ पर स्थापित की गई है? तो भारत इजराइल बागवानी परियोजना जो है ये कहाँ पे? तो घरोंडा के करनाल में की गई है। ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट आंसर है। और जो है ये कौन सी है? देश की पहली बागवानी प्रोजेक्ट जो है, देश का पहला बागवानी प्रोजेक्ट कौन सा रहेगा? तो भारत के, भारत और इजराइल के द्वारा घरोंडा करनाल में जो है बनाया जाएगा। और ये जो है करंट अफेयर का क्वेश्चन है, ये जो है जनवरी या फरवरी का जो है करंट अफेयर है आई थिंक. तो आप जो है जाकर करंट अफेयर की क्लास ही देख सकते हैं, क्योंकि करंट अफेयर के क्वेश्चन जो है आपके आने वाले एग्जाम में पूछे जाएंगे। और करंट अफेयर की अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ पर जाकर जो है आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा जो है नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं आगे कौन सा पूछा गया था, जो 46 क्वेश्चन यहाँ पे है। तो देखिए किस घटना, किस बड़ी घटना के बाद अंग्रेजों ने हरियाणा को उत्तर पश्चिमी प्रांत से हटाकर पंजाब में उसका विलय कर दिया था। <clears throat> तो देखिए जब अठारह सौ सत्तावन की जो घटना हुई थी उसके बाद क्या है, उत्तर प्रदेश का उस समय नाम क्या था, उत्तर पश्चिमी प्रांत था, तो उत्तर प्रदेश का भाग हुआ करता था। लेकिन जो पंजाब के जो एरिया था बाद में जो है जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ उसके बाद क्या है हरियाणा को पंजाब में मिला कर मिला दिया, यानी पंजाब में हरियाणा का विलय कर दिया गया। आगे देखिए 48 क्वेश्चन जो आपके सामने है कि हरियाणा में बने खादर या नेली का क्या अर्थ है। तो हरियाणा में बने खादर और नेली का जो आपका डी यहाँ पे ऑप्शन राइट आंसर है, संकीर्ण निचले इलाकों में बाढ़ के मैदान जो है वो बोला जाता है। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन है? तो भी वर्तमान में शक्तिकांत दास है। और नेक्स्ट आपका रहेगा नूंह जिला जो है हरियाणा के किस जिले से मिलकर बना है? तो किस जिले से मिलकर बना था? तो नूंह जब आपका आई थिंक अप्रैल 2005 में जो आपका नूंह जिला बना था, तो उस समय जो है फरीदाबाद और गुरुग्राम के जो है कुछ एक पार्ट आपस में मिलाकर जो है नूंह को बनाया गया था। तो यानी आपका फरीदाबाद और गुरुग्राम जो वो है आपका इसका राइट आंसर रहेगा, यानी एक और तीन, यानी आपका ऑप्शन बी जो है यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए हरियाणा के रानिया रियासत को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में क्यों मिला दिया गया, यानी कि आपका रानिया का विद्रोह जो है उसके बारे में पूछा गया क्वेश्चन में। तो आपका जो यहाँ पे नवाब जाबित खां के द्वारा विद्रोह किया गया था, जो आपका रानिया का विद्रोह किसके द्वारा था, जाबित खां के द्वारा। तो यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट आंसर रहेगा। हरियाणा के निम्न में से किस रियासत ने अठारह सत्तावन के अंग्रेजों का समर्थन दिया? तो अठारह सत्तावन की जब क्रांति हुई थी उसमें जींद और तावड़ू रियासत ने जो है अंग्रेजों का साथ दिया था, अंग्रेजों का समर्थन किया था। तो ऑप्शन फर्स्ट आपका यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। टिपरा जो है पहाड़ियाँ हरियाणा के किस नदी के उत्तर में स्थित है? शायद जो है टिपरा और मोरनी हिल्स को जो है कौन सी नदी अलग करती है? तो घग्गर नदी अलग करती है। तो शायद इसका आंसर जो है घग्गर होना चाहिए, बाकी आपको पता है तो आप इसका कमेंट करके बता सकते हैं आंसर। नेक्स्ट 55 जो है आप करेगा हरियाणा के, हरियाणा में इस झील का निर्माण उन्नीस सौ अट्ठावन में ली कार्बुजियर की देखरेख में किया गया था और उन्नीस सौ अट्ठासी में राष्ट्रीय आर्द्र भूमि घोषित कर दिया गया था। तो यह झील कहाँ है? तो देखिए जो ली कार्बुजियर ने तो किसका डिजाइन किया था, चंडीगढ़ का डिजाइन किया था। यानी चंडीगढ़ में ही जो सुखना लेक है वो कब बनी थी, उन्नीस सौ अट्ठावन में बनी थी। आपका ऑप्शन फर्स्ट जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा जो है अपने काम का क्वेश्चन यहाँ पे रहेगा। नेक्स्ट में देखते हैं 58 भी नहीं रहेगा। और आगे आगे देखिए, ये जो कुछ एक जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं, तो वो आप याद रख सकते हैं इन क्वेश्चन को, एग्जाम में जो है पूछे जा सकते हैं। और देखिए 66 क्वेश्चन, हरियाणा में जो है मावठ वर्षा जो है वो क्या है? तो मावठ की वर्षा क्या रहेगी? ये आपकी पश्चिमी विक्षोभों के कारण होने वाली बारिश जो है इनको क्या बोला जाता है? मावठ वर्षा बोला जाता है। ऑप्शन सेकंड यहाँ पे जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद जो है आपका और कौन सा क्वेश्चन है? 67 क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर का क्वेश्चन रहेगा, प्रोग्राम का समुच्चय जो हार्डवेयर की क्षमता का प्रयोग करता है और उसे बढ़ाता है तो उसे क्या बोला जाता है? तो प्रोग्राम का जो समुच्चय है जिसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है सॉफ्टवेयर। ऑप्शन सी आपका जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा आपका 68 हो चुका है। 69 क्वेश्चन देखिए, हरियाणा का जो है रोज का मेव जो है औद्योगिक स्टेट कहाँ पे स्थित है? तो रोज का मेव औद्योगिक स्टेट कहाँ पे रहेगा? तो ये रहेगा कहाँ पे? गुरुग्राम में। ऑप्शन डी आपका इसका राइट आंसर है। इसके बाद 70 क्वेश्चन, खोखरा कोट जो है वो कहाँ पे है? तो खोखरा कोट हम डिस्कस कर चुके हैं क्लासेस में कि आपका खोखरा कोट कहाँ रहेगा, रोहतक में रहेगा। हरियाणा में जो है राष्ट्रीय आर्द्र भूमि संरक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत कितनी आर्द्र भूमियों को मान्यता दी गई है? तो कितनी है? दो को जो है मान्यता दी गई है। ऑप्शन सेकंड आपका राइट आंसर है और ये भी करंट अफेयर का क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए, इसके अलावा जो है आपका और कौन सा रहेगा, सेवेंटी वन हो चुका है। इसके अलावा देखिए सेवेंटी थ्री, भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या को निर्धारित करने की शक्ति किस में निहित है? तो इसका जो है राष्ट्रपति होना चाहिए, क्योंकि भारत के मुख्य न्यायाधीश नहीं करते, विधि आयोग नहीं करते, संसद नहीं करती, तो इसका जो है राष्ट्रपति आंसर होना चाहिए। इसके अलावा जो है सेवेंटी थ्री हो चुका, तो इस स्लाइड में हमारे हो चुके हैं। नेक्स्ट देखिए सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन जो है, माइक्रो कंप्यूटर जो है उसको सामान्यतः क्या कहा जाता है? तो माइक्रो कंप्यूटर जो होते हैं वो कौन से होते हैं? तो वो जो हम, जो कंप्यूटर हम यूज़ में लेके आते हैं, जैसे आपका लैपटॉप हो गया, पीसी हो गया, पर्सनल कंप्यूटर हो गया, या जो आपके जो पाम टॉप, पाम टॉप हो गए, लैपटॉप, पाम टॉप, ये सारे क्या है माइक्रो कंप्यूटर में आते हैं, यानी आपके जो निजी कंप्यूटर जो है वो बोले जाते हैं। तो आपका ऑप्शन फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। यह झील हरियाणा के थानेसर में स्थित है। किताब उल हिंद में इसका उल्लेख है। किताब उल हिंद जो है किसके द्वारा लिखी गई? अलबरूनी के द्वारा। और इसमें जो है किसका उल्लेख किया गया है? तो ब्रह्म सरोवर झील का उल्लेख किया गया है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। कुरुक्षेत्र में ये पड़ती है। 78 देखिए, लंदन में इंडिया हाउस नामक संघ की जो है स्थापना किसके द्वारा की गई? तो इंडिया हाउस की स्थापना किसने की? श्याम जी कृष्ण वर्मा ने जो है स्थापना की थी। कब? 1905 में। तो आप याद रख सकते हैं, एग्जाम में रिपीट हो सकता है। पीडीएफ आप टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। और आगे क्वेश्चन हम देखते हैं यहाँ पे सेवेंटी नाइन जो क्वेश्चन रहेगा कि आपको ये पूछा गया टैंक और पौंड में मछली के प्रजनन को क्या कहा जाता है, यानी मछली के उत्पादन को क्या कहते हैं? तो आपका मछली पालना, मत्स्य पालना, यानी पीसी कल्चर जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा जो है 81 क्वेश्चन देखिए, 81 क्वेश्चन आपका कंप्यूटर का प्राथमिक मेमोरी जो है उसको क्या बोला जाता है? तो प्राथमिक मेमोरी आपकी कौन सी होती है? जो इंटरनल मेमोरी आपकी रहेगी, ऑप्शन सी आपका आंतरिक मेमोरी, या जो आपकी कंप्यूटर की मेमोरी, आंतरिक memory, internal memory, C option इसका राइट आंसर है। डैश सबसे बड़े और सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर बने होते हैं, तो कौन से सुपर कंप्यूटर जो है ऑप्शन फर्स्ट आपका सुपर कंप्यूटर जो है वो क्या एक कमरे के साइज़ के जो लगभग होते हैं, तो वो आपके सबसे बड़े और सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर होते हैं। आपका 82 का फर्स्ट जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए आपके जो जीके और आपके हरियाणा जीके और ये सब हम कर चुके हैं, दूसरी जीके और इंडिया जीके हो चुकी है, हरियाणा जीके हो चुकी है। अब आपके जो इंग्लिश और हिंदी के जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो देखिए आपका 83 that which can not be defeated, जिसको हरा नहीं सकते तो उसको क्या बोलते हैं, विंसिबल बोलते हैं। ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट आंसर है। 84 जो है क्या बोला गया कि who studies the art of gardening, gardening के बारे में स्टडी करता है उसको हॉर्टिकल्चरिस्ट जो है वो बोला जाता है। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। To get into hot waters, ये आपसे क्या इडियम्स पूछा गया था, तो इसका जो बेस्ट एक्सप्रेस मीनिंग क्या होगा, तो आपका जो टू गेट इनटू ट्रबल यानी मुसीबत में फंसना, इसका जो है सही मतलब बन जाएगा। नेक्स्ट आपका क्या है, मैग्नी मैग्नानिमस जो है, मैग्नानिमस जो है इसका क्या मतलब है, तो इसका मतलब रहेगा आपका जो उदार यानी जो आपका दयालु जो पर्सन होता है, उदार जो पर्सन होता है उसके बारे में पूछा गया। तो अगर आप जो है यहाँ पे क्वेश्चन को ध्यान से देखोगे तो आपसे क्या है अपोजिट मीनिंग पूछा है। अगर आपके अपोजिट पूछा है तो इसका मतलब क्या होगा, जो आपका सेल्फिश जो रहेगा, मतलब ये ऑप्शन फर्स्ट आपका इसका राइट आंसर है। लेकिन अगर आपसे यहाँ पे सिनोनिम्स पूछा जाता तो जिनरस जो है इसका राइट आंसर होता, लेकिन इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अपोजिट पूछा गया है, फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। 90 क्वेश्चन देखिए यहाँ से ऊपर चलते हैं। 90 क्वेश्चन आपका कौन सा रहेगा, स्वर संधि के कितने भेद हैं, तो स्वर संधि के 5 भेद हैं वो होते हैं। ऑप्शन सेकंड आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आपके सामने ये चिन्ह दिए हुए हैं, तो डैश ये चिन्ह जो है ये क्या कहलाते हैं, इनको क्या बोला जाता है, तो इनको उद्धरण चिन्ह बोला जाता है। सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर रहेगा उद्धरण चिन्ह। जो शब्दांश मूल शब्दों के आगे जुड़कर अर्थ बदल देते हैं उन्हें क्या बोलते हैं, यानी जो शब्दों के आगे लगते हैं और उनका अर्थ बदल देते हैं वो क्या कहलाते हैं, तो वो उपसर्ग कहलाते हैं। ऑप्शन सेकंड आपका राइट आंसर है। जैसे ज्ञान जो है, ज्ञान के आगे अगर हम ए लगा दें तो इसका क्या है बिल्कुल अपोजिट हो जाएगा, तो ये क्या बोला जाता है उपसर्ग, जो शब्दों के आगे लगकर उनका अर्थ बदल देते हैं। 87 देखिए, जो शब्द या जो शब्द डैश या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। तो ये हमारे हो चुके जो आज के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए थे। और आप।